हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे mutton curry जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम बताएंगे कि हमारे पापा जी किस तरीके से mutton curry बनाते हैं। वो बहुत ज़्यादा tasty mutton curry बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक किलो के करीब mutton लिया है और mutton जब भी लें तो बिल्कुल फ्रेश mutton ही लेना है हमें यहाँ पे। तो ये देखिए, mutton को अच्छे से वॉश कर लेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे आप आज बिल्कुल नई ट्रिक लेके आई हूँ, तो आप मेरे वीडियो में लगातार बने रहें। तो सबसे पहले हमें mutton को अच्छे से वॉश करना है और लगभग तीन से चार बार अच्छे पानी में से इसको निकालना है। तीन से चार बार अच्छे पानी में से निकालने से क्या होता है, ये mutton अच्छे से वॉश हो जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा मतलब इसमें है ना छोटे-छोटे बाल वगैरह होते हैं तो वो निकालने हैं हमें। यहाँ पे mutton को वॉश ज़रूर करना चाहिए। मैं ये बात हर वीडियो में बताती हूँ। क्यों क्यों बताती हूँ? क्योंकि कई लोगों के कमेंट भी आते हैं कि mutton को वॉश नहीं करना चाहिए, बट मेरे हिसाब से mutton को वॉश ज़रूर करना चाहिए। तो mutton हमारा अच्छे से धो लिया है हमने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुकर के अंदर बना लेते हैं, फटाफट बन जाता है कुकर के अंदर, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि आजकल किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो मतलब बनाने वाले तो अब भी बनाते हैं खुले बर्तन में, बट मैं यहाँ पे कुकर के अंदर बना रही हूँ कि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो किसी का भी। तो सबसे पहले हम कुकर के अंदर डाल देंगे ऑयल। मैंने ढाई चम्मच, वैसे मात्रा के हिसाब से देखें तो लगभग ढाई सौ एम एल के करीब मैंने दो सौ से ढाई सौ एम एल के करीब ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लगभग दो चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर लिया है, दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर लेंगे और मसाले बता देती हूँ क्योंकि हम मसालों का पेस्ट बनाएंगे। और एक चम्मच के करीब लेंगे हल्दी पाउडर और नमक ले लेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम क्या करेंगे, इन सभी मसालों को अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। सूखे मसालों को ही पहले मिक्स कर लेंगे, इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है मसा, मसालों का पेस्ट बनने में। एक तो क्या है, फटाफट बन जाता है अगर हम इस तरीके से सूखे मसालों को अगर पहले पेस्ट पहले मिक्स कर लेते हैं तो। तो ये देखिए, थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं और सभी मसालों का अच्छा सा एक फ़ाइन सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से बनाने से क्या होता है, बहुत अच्छी ग्रेवी बनती है। और जैसा हम सबको पता है, ग्रेवी बन, अच्छी बनेगी ना तो हमारी कोई भी सब्जी हो, mutton हो या फिर नॉर्मल सब्जी हो, वो भी अच्छी ही बनेगी। तो ये देखिए, हमारे पापा जी कुछ इस तरीके से बनाते हैं, जो वास्तव में बहुत ज़्यादा टेस्ट बन, टेस्टी बनती है ये mutton curry. तो इधर हमारा जो ऑयल है वो भी अच्छे से तैयार हो गया है। उसके बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे प्याज डायरेक्ट। अगर आप खड़े मसाले भी डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो ऑयल के अंदर। उसके बाद में प्याज डाल दीजिएगा। तो ये देखिए, हमने सभी प्याज उसके अंदर कुकर के अंदर डाल दिए हैं और प्याज को बिल्कुल अच्छे से फ्राई करना है लगभग दो से ढाई मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम करके और प्याज को अच्छे से फ्राई करना है ताकि प्याज में अच्छे से खुशबू आने लग जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसके साथ ही थोड़ी सी मतलब हरी मिर्ची भी डाल देते हैं। लगभग दो कटी हुई हरी मिर्ची लिए मैंने यहाँ पे, हरी मिर्ची भी डाल देंगे ताकि हरी मिर्ची को भी हमें फ्राई करना है तो वो भी प्याज के साथ आसानी से फ्राई हो जाएगी। तो ये देखिए, प्याज और हरी मिर्ची दोनों चीज़ों को हमने यहाँ पे फ्राई कर रहे हैं और गैस का फ्लेम कम करके।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग ढाई मिनट हो चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे जो प्याज का कलर है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है अच्छे से, है ना। तो ये देखिए मतलब कि जो हमारे प्याज हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, अच्छे तरीके से रेडी हो चुके हैं। और अब हम क्या करेंगे, आगे की स्टेप में हमें क्या करना है, ये मसाले डालेंगे। मसालों का हमें, हमने कुछ इस तरीके से पेस्ट बनाया है। अब हम मसाले डाल देंगे और यहाँ पे भी हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। अगर कोई भी चीज़ हो, अगर मीडियम फ्लेम पर कुक करते हैं ना तो वो बहुत ही उसका टेस्ट ही अलग होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको खुद को पता चल जाएगा कि सही है ये बात कि अगर कम आंच पे हम जिस चीज़ को पकाते हैं ना तो वो बहुत टेस्टी भी बनती है। बस थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, इतना सा होता है। तो ये देखिए हमने मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर दिया। आप देख पा रहे होंगे इसमें कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छा कलर आया है इसके अंदर मसालों के साथ। अब हम क्या करते हैं, मसाले को पकने देते हैं। जब तक पकने देते हैं, जब तक कि ऑयल है वो ऊपर ना आ जाए, तब तक हम मसालों को इसी तरीके से पकने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे जो ऑयल है वो ऊपर आ चुका है। इसका मतलब है हमारे मसाले हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं पक्के। तो ये देखिए friends, mutton curry mutton curry खाना किसको पसंद नहीं होता। जो नॉनवेज खाते हैं उनको mutton curry बहुत पसंद होता है और बनाना तो झंझट लगता है कई लोगों को। तो मैं आपके लिए, मैंने ये चीज़ आपके लिए आसान बना दी है कि mutton curry भी हम फटाफट नॉर्मल सब्ज़ी की तरह ही बना सकते हैं। बस क्या नॉर्मल सब्ज़ी में दस मिनट लगता है तो इसमें बीस मिनट लगते हैं, बस इतना सा फ़र्क होता है। लेकिन बनाने का तरीका और इसके अंदर जो सामान यूज़ में लेते हैं वो सिर्फ मैं नॉर्मली ही ले रही हूँ, जो हम हर सब्ज़ी के अंदर मतलब नॉर्मल सब्ज़ी के अंदर डालते हैं वो ही सामान मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे कुछ भी अदर इसके लिए एक्स्ट्रा नहीं ले रही हूँ। तो हर कोई इसको बना सकता है बहुत ही आसानी से। और अब हम क्या करते हैं, धीरे धीरे इसके अंदर mutton डाल देते हैं, मतलब स्टेप बाय थोड़ा थोड़ा करके mutton डालेंगे और mutton को साथ में मिक्स भी करते रहेंगे। इसका भी फ्रेंड्स बस mutton बनाने में क्या होता है, थोड़ा थोड़ा कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। अगर आप इन छोटे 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 बातों का ध्यान रखोगे ना तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ आपकी जो mutton curry है वो बिल्कुल सुपर परफेक्ट बनेगी। तो ये देखिए हमने यहाँ पे और mutton को अच्छे से मिक्स कर दिया, आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे भी मैंने पूरी प्रोसेस में मैंने गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा है, मीडियम फ्लेम पर ही हम सब काम करेंगे। तो ये देखिए जो mutton है वो हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है फटाफट से। और अब हम क्या करेंगे, mutton के ऊपर या तो आप ढक्कन लगा दीजिए, बट हमारे पापा जी ने ढक्कन नहीं लगाया इसके ऊपर। वो मानते हैं कि अगर हम खुले में mutton ऐसे पकाते हैं ना थोड़ा सा, जब तक mutton अपना पानी रिलीज़ कर दे तब तक हमें खुले में पकाना है, तो वो उसका टेस्ट अलग ही आता है। तो आज उन्होंने अपने तरीके से बनाया है जो वास्तव में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी ट्राई ज़रूर करना इस रेसिपी को, पक्का आपको पसंद आएगी, आपकी फैमिली को भी पसंद आएगी। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे mutton को अच्छे से लगभग पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लिया था। mutton ने अपना पानी भी रिलीज़ कर दिया, आप देख पा रहे होंगे क्यों ये पानी तो mutton का ही है, हमने तो इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था। अब हम इसके अंदर बहुत सारा लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, लगभग बीस से पच्चीस कलियाँ लहसुन की उसका पेस्ट बना लिया था, वो डाल देंगे। mutton चिकन में लहसुन नहीं हो तो कुछ नहीं होता है, लहसुन से ही इसमें जान आती है और बहुत टेस्टी बनता है। लहसुन डालने के बाद में पता चल जा, चल जाता है आसपास के लोगों को कि हाँ mutton बन रहा है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे और मैं लहसुन को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारा लहसुन भी बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। और अच्छे से मिक्स करने के बाद में ये देखिए, ये जो कलेजी का पीस है ये हम स्पेशल लेके आते हैं बच्चों के लिए। कई बोलते हैं कलेजी को, कलेजी के पीस को साथ में नहीं पकाना चाहिए, बट हमारे यहाँ पे तो पकाते हैं इसको साथ में ही, और ताकि वो बच्चों के लिए होता है स्पेशल, बच्चे इसको खा पाते हैं आराम से। तो ये देखिए, जो सभी चीज़ें हमारी बिल्कुल पकने के बाद में ही हम इसके अंदर पानी डालेंगे। तो पानी मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स गर्म पानी डाला है। गर्म पानी क्यों डाला है, मेरे जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको तो पता है कि क्यों डाला है, क्योंकि दोनों का जो टेम्परेचर लेवल है वो इक्वल रहे, इसीलिए मैंने यहाँ पे गर्म पानी डाला है। आप भी जब mutton बनाओ तो उसके अंदर गर्म पानी ही डाली, डालिएगा। और चलो मेरे नए सब्सक्राइबर्स हैं उनको मैं बता देती हूँ कि गर्म पानी क्यों डालते हैं, क्योंकि जो टेम्परेचर लेवल वो इक्वल रहता है। अगर गर्म पानी डालेंगे और ठंडा पानी डालेंगे ना तो टेम्परेचर लेवल डाउन आ जाएगा और mutton का टेस्ट भी ख़राब होता है इससे, और mutton बनने में भी ज़्यादा टाइम लगता है। बस इस बात का आपको ध्यान रखना है, ये बहुत ही मेन पॉइंट होता है, ख़ास पॉइंट होता है। तो मैंने यहाँ पे दो गिलास के करीब पानी डाल दिया है और पानी में अच्छे से उबाल आने देते हैं। और अब हम इसके अंदर, इसके ऊपर ढक्कन लगाएंगे, चार से पाँच सीटी लगवाएंगे। चार से पाँच सीटी के बाद में हम देखेंगे कि हमारी जो mutton curry है वो पकी है या नहीं। ज़रूरी नहीं है कि पक जाए, बस देखना है हमें, इससे ज़्यादा तो नहीं लगवानी है वरना जो mutton है वो गल जाएगा। तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए लगभग पाँच सीटी लगवाइए। पाँच सीटी के बाद में हम कुकर का ढक्कन ओपन कर देते हैं और देखते हैं कि जो mutton का एक पीस निकाल के है ना, आप देख लीजिएगा कि mutton पका है या नहीं। अगर पक गया है तो अच्छी बात है और नहीं पका तो भी कोई बात नहीं है। इस, इसके अंदर आपको जितनी कमी लग रही, कितनी कितनी मतलब कितनी कसर रह गई है, तो आप इसमें एक दो सीटी और लगवा लीजिएगा। आपका mutton अच्छे से पक जाए उसके बाद में ही आप इसको सर्व कीजिएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पे एक पीस चेक कर लिया है, mutton बिल्कुल पक चुका है। तो क्योंकि इस कुकर के अंदर मैं कई बार बनाती हूँ तो हमें बिल्कुल परफेक्ट रेशियो का पता है, इसलिए मैंने यहाँ पे चार से पाँच सीटी ही लगवाई है, क्योंकि हमें पता है शायद पक जाएगा इससे। तो अब हम क्या करते हैं, एक बर्तन के अंदर निकाल लेते हैं हमारी mutton curry को।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कलर देखिए कितना लाजवाब कलर आया है इसका। बहुत ही tasty mutton curry हमारी यहाँ पे बनके रेडी हुई है। तो आप भी एक बार इस mutton curry को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, आप प्लीज़ आप कमेंट कर दीजिए करो, प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करने से क्या होता है, मुझे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ मुझे बनानी चाहिए। मैं भी तो आपके लिए रेसिपीज़ लेके आती हूँ और मुझे बता भी दिया करो आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, बट आप कमेंट कर दिया करो प्लीज़। तो ये देखिए हमने यहाँ पे पूरी mutton curry को अच्छे से सर्व कर दिया है। हमारी बहुत ही लाजवाब मस्त सी mutton curry बन के रेडी हो चुकी है। और आप चाहो तो लास्ट में इसके अंदर गरम मसाला, हरा धनिया डाल सकते हो अगर आपको पसंद है तो, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बिना हमारा mutton बहुत ही टेस्टी बनता है। नॉर्मली हमारा mutton है वो बन के रेडी हो चुका है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।